दुनिया को आज ये भी दिख रहा है कि जिस केल पर भारत अपनी इंफ्रास्रक्टर और इंस्टिटूशनल कपसिटी बिल्डिंग उस पर जो जोड दे रहा है यह भी अभुद्पूर्व है मुझे खुशी है कि हमारी इस कपिसिटी के निर्माण में जपान एक एहम भागिदार है मुंबई अमदाबाद हाइश्पीड रेल हो दिल्ली मुंबई इंडर्स्टिल कोरिडोर हो डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर हो यह भारत जपान के सहीयों के बहुत बड़े उधारना है साथियों भारत में हो रहे बदलावों में एक और खास बात है हमने भारत में एक स्ट्रॉंग और रिजिलियन्ट रिस्पॉंसिबल डेमोक्रिसी की पहचान मनाई है उसको बिते आठ सालों में हमने लोगों के जीवन में सकारात्मक बदलाव का माध्यम बनाया है भारत की डेमोक्रेटिक प्रोसेस से आज समाथ के वो लोग भी जुड़ रहे हैं जो कभी गवरों के साथ ये अनुबों नहीं कर रहे थे कि वो भी इसका हिस्सा है हर बार हर election में record turn out और उसमें भी यहाँ जो हमारी माताएं बहने हैं उनको जड़ा खुशी होगी आप अगर भारत के चुनाओं को detail में देखते होंगे तो आपको ध्यान आता होगा कि पुरुसों से ज़्यादा महिलाएं वोट कर रही है ये इस बात का प्रमाण है कि भारत में डेमक्रेसी कि सामान्य से सामान्य नागरिकों के हकों के प्रति कितनी सजग है कितनी समर्पिद है और हर नागरिक को कितना सामर्थवान बनाती है। साथियों, मुल्द सुविधाओं के साथ साथ, हम भारत के एस्पिरेशन को भी नई बुलंदी दे रहे हैं, नया आयाम दे रहे हैं। भारत में इंक्लूजिवनेश का, लीकेज प्रूप गवननस का, यहने एक ऐसी डिलिवरी व्यवस्ता, टेक्नलोजी का भरपूर उप्योग करते हुए, एक ऐसे मेकनेजम को विस्तार किया जा रहा है, ताकि जो जिस चीज का हकदार है, वो बिना मुसीबतें, बिना कोई सिफारज को, बिना कोई करप्शन किये, अपने हग को प्राप्त कर सकता है, और उसमें हम पूरी ताकत से जुटे हुए हैं। और टेक्निलोजी के इस उप्योग ने, डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की इस परंपरा ने, कोरोना के इस विकट कालखन में, गत दो वर्ष में, भारत की और खास करके भारत के दूर सुदूर गाउं में रहने वाले, जंगलों में रहने वाले, हमारे नागरिकों के हकों की बहुत बड़ी रक्षा की है, उनकी मदद की है। उसका ये परणा मिल रहा है, और आपको साथियों जान करके खुशी होगी, पूरी दुनिया में, जो डिजिटल ट्रांजेक्शन होते हैं न, कैशलेश, यहाँ जपान में तो आप लोग टेक्नलोलोजी से भली बाती परिचित रहते हैं, लेकिन ये बात सुन करके आनंद होगा, अस्यर्य होगा और गर्व होगा। पूरे विश्व में, जितना भी डिजिटल ट्रांजेक्शन होता है, उसमें से 40 प्रतीशत अकेले भारत में होता है। कोरोना के शुरुवाती दिनों में, जब सब बन था, उस संकट के कालखन में भी, भारत सरकार एक क्लिक बटन दबा करके, एक साथ करोडों भारतियों तक आसानी से उनके लिए जो मदद पहुंचा निए पहुंचा पाते थे। और जिसके लिए मदद ताय थी, उसी को मिली, समय पर मिली, और इस संकर से जूजने का उसे सामर्थ भी मिला। भारत में आज सही माइने में पीपन लेड गवर्नेंस काम कर रही है। गवर्नेंस का यही मोडल डिलीवरियू को एफिजेंट बना रहा है। यही डेमोक्रेसी पर निरंतर मजबूत होते विश्वात का सबसे बड़ा कारण है। साथियों, आज जब भारत आजहाजी के 75 साल बना रहा है। आजहाजी का अमृत महोत्सव बना रहा है। यानि आजहादी के सोबे वर्स तक हिंदुस्तान को हमें कहाँ पहुचाना है, किस उंचाई को प्राप्त करना है। बिश्व में हमारी जन्नक कहां कहां कैसे कैसे घाड़ना है। आज हिंदुस्तान उस रोड में प्यार करने पर लगा हुआ है। आजादे का यह अमृत काल भारत की समृति का संपनता का एक बुलंद इतिहास लिखने वाला है दोस्तों मैं जानता हूँ कि यह जो संकल्प हमने लिये हैं यह संकल्प आप बहुत बड़े हैं लेकिन साथियों मेरा जो लालन पालन हुआ है मुझे जो संस्कार मिले है जिन जिन लोगों ने मुझे गड़ा है उसके कारण मेरी भी एक आदद बन गई है मुझे मक्षन पर लकीर करने में मजानी आता है मैं पत्थर पर लकीर करता हूँ लेकिन साथियों सवाल मोदी का नहीं है आज हिंदुस्तान से 130 करोड लोग और मैं जपान में बैठे वियों लोगों के भी आँखों में वही देख रहा हूँ आत्मаныवियश्वास 130 करोड देश्वासों का आत्म विश्वास 130 करोड संकल्प 130 करोड सपने और यह 130 करोड सपनों को पूर्ण करने का यह विराट सामर्त्य्प्रणाम निशिद्प लेके रहेगा दोस्तों मैं इस सपनों का मृश्व भार्ब आज भारत अपनी सभ्यता अपनी संस्कृति अपनी संस्ताओं के अपने खोए हुए विश्वास को फिर से हांसिल कर रहा है दुनिया भर में कोई भी भारती आज सीना तान करके आँख में आँख मिला करके हिंदुस्तान की बात बड़े गर्व से कर रहा है ये परिवर्तन आया है आज मुझे आने से पहले भारत की महानताओं से प्रभावित कुछ लोग जो अपना जीवन खपा रहे हैं से लोगों के दर्शन करने का मुझे मोका मिला और बड़े गर्व से वो कह रहे थे योग की बाते वो योग को समर्पीत है जपान में भी शायदी कोई होगा जिसको योग की कलपना नहों हमारा आयुवेद हमारी पारंपरिक चिकिसा पद्धती आज काल तो हमारे मसाले सब दूर उसकी मांग बढ़ रही है लोग हमारी हल्दी मगवा रहे इतना ही नहीं साथियों हमारी कादी वरना तो आजादी के बाद धिरे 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 वो नेताओं के कॉश्यम मन करके रह गई थी आज उसका आज पुनर जिवन हो गया है खादी ग्लोबल बन रही है जी यही तो भारत के बदलती हुई तस्वीर है दोस्तों आज का भारत अपने अतीत को लेकर जितना गवरवानवित है उतना ही टैक लेड़, साइंस लेड़, इनोवेशन लेड़, टैलेंट लेड़, फ्यूचर को लेकर भी आशावान है जापान से प्रभावित होकर स्वामी विवेका निजिर एक बार कहा था कि हम भारतिय नवजवानों को अपने जीवन में कम से कम एक बार जापान की यात्रा जरूर करनी चाहिए आप लोग ये वाक्य पढ़कर के आएंगे हो ऐसा मैं तो नहीं मानता हूँ लेकिन विवेका निजिर भारत के लोगों को कहा था कि भाई एक बार देख कर तो आओ जपान है कैसा साथियों उस जमाने में स्वामी विवेका निजिर ने जो कहा था आज के युक के अनुरुप उसी बात को उसी सदभावना को आगे बढ़ाते हुए मैं कहना चाहूंगा कि जपान का हर युवा अपने जीवन में कम से कम एक बार भारत की यात्रा करें आपने अपनी स्किल्स से अपनी टैलेंट से अपनी एंट्रप्रेनर्शिप से जपान की इस महान धर्ती को मंत्र मुग्द किया है भारती यता के रंगों से भारत की संभावनाओं से भी आपको जपान को लगातार परिचित कराना है आस्ता हो या एडवेंचर जपान के लिए तो भारत एक स्वाभाविक टुरिस्ट डेस्टिनेशन है और इसलिए भारत चलो भारत देखो भारत से जुड़ो इस संकल्प से जपान के हर्थ मेरे भारतिय से मैं आगरह करूंगा कि वो उसे जुड़े मुझे विश्वात है कि आपके सार्थक प्रयासों से भारत जपान की दोस्ति को नई बुलंदी मिलेंगी इस अध्गूत स्वागत के लिए और मैं देख रहा था अंदर आ रहा था चारों तरफ जोज नारे उत्सा और जितना भारत को आप अपने में जीने की कोशिश करते दिख रहे हो इस सच मुझ में दिल को छूने वाला है आपका ये प्यार ये स्ने है हमेशा बना रहे इतनी बड़ी तादाद में आकर के और मुझे बताया गया कि जापान मसे सिरफ टोक्यों से नहीं बहार से भी कुछ साथिया जाए है पहले मैं आया करता था इस बार नहीं आप आया था आप भी आ गए लेकि मुझे अच्छा लगा आप सब के दर्शन करने का आउसर मिला मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं रजे से आभार वेक्ट करता हूं भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल